के गाइस वेलकम बैक टॉमाइच चानल फर्स्ट और जिसने पे तक इसके प्रीवेस एपिसोड नहीं देखे हैं मैं आपको पता दूं कि वह आपको कॉमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे तो फटाक से जाहिए वहां से चेक कर लेज़े क्योंकि इस्टोरी जैसे जैसे बढ़ सब्सक्राइब कर बोलता है कि अगर मैं कुछ छोड़ूंगा तो मुझे कुछ मिलना भी तो चाहिए ना खुद को छोड़ना की कोशिश करती है जहां पर भी वहां से निकाल कर पहाड़ ले चाहती है जब जब यौंग ने वहां को बढ़ने के लिए अकेला होज़ पड़ सब्सक्राइब करना जिसे ही तुम्हें नुक्सान हो यौंग को मैं संभाल लूंगा ये बोलते ही उसे पटाक से किसकंड लगता है जोड़दार थपर मारते हुए कि मेरी जूटी करने के तुम्हें को ठीक करके मैं यहां से हमेशा के लिए चली जाओंगी नौब को उसकी परगु करने के वह अमकर करें कर रहा हूं वहीं दूसरी और टीक्रा करती है 9-9 को यह लगने लग जाए कि यौंग उसे फूर्स कर रहा है उसे वहां से घर लेकर जाता है और बहुत बुरायां करती है कि दोनों मिलकर मुझे फसा रहे हैं और तभी गाइस अचानक से नौप को चकरान लग जाते हैं यानि कि उसने ड्रिंक में कुछ मिला दिया था जिसके बाद वह बैट पर ले ज कुछती है तो दुनों को वह तो ऐसी हालत में देखकर बहुत बुरा फिल करती है वहां से जाने लग जाती है नौप उसे देखकर फिर उसके पीछे जाता है और पूछता है कि क्या तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता तो इतना हट क्यों हो रही हो तो शियन बोलकर चले सुटिकल मांगता है क्योंकि पहले वो लोग पाटनर थे लेकिन अब वो सबर्दस्ते वालाई से पेपर पर साइन करा लेता है नेक्स टेशियन उन्हीं डॉक्टर से नौप के मां के उस टाइम के ड्राइवर के बार में पोश्टी है लेकिन उन्हें तो कुछ पता ही नही होगा नौप फिर शियन को अगर पूछता है यांग ने उसके साथ कुछ किया तो नहीं जापर तपी बैन को पीछे करते हैं तो नौप से लड़न नहीं लग जाता है तो शियन उनकी फैट को खत्म करवा दी है नेक्स सीन में नौप सिदा पुलिस लेकर यांग के फॉर्म के बारे में जिसके बाद फिर यांग नेक्स टेव लाएक के पांच अगर उसी मारता है और उसकी वीडियो पना कर शियन को भेश कर भूलता है कि अब इसने और नौप ने तो हद पार ही कर दी है और अब मुझे कुछ नकुछ तो करना ही पड़ेगा यह देखकर से पूछते हैं लेकिन माजूट बोल देती है कि उनने तो कुछ यादी नहीं है जैसे ही माठीक होती है तो नौप उसे पूछता है कि क्या अब वो शियन यहां से जाने वाली है और वहीं वालाई मां की वीलचेयर को सीडियों से गिराने की धमकी देने लग जाती है ताकि व मां की हेल्प के लिए जा रहा था लेकिन माने उन्हें रोक के जल्दी से चलने को कहा था शियन फेरोज डाइवर को नौप के पास लेकर जाती है और सब को सुनकर नौप को यकीन ही नहीं हो रहा होता है क्योंकि उसने वालाई से जो डिल गी थी कि अगर वो खुद को छु है कि तभी नौप राकर शियन को बचा कर अपने घर पर ले जाता है जहां उसे खुछ रहने का बोलती है तो नौप उसे कहता है कि उसकी खुछी तो वह है और वो चाहता है कि उसे कभी भी दूर ना जाए लाइफ में जो कुछ भी प्रावलम चल रहे हैं वह दोनों मिलकर कर लेंगे साथ ही बोलता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं यह सब कुछ सुनकर दुश्यन काफी मोशनल हो जाती है जिसके बात फिर दोनों यह दूसरे को किस करने लगते हैं और साथ में रोमेंटिक नाइट को भी स्पेंट करते हैं नेक्स्ट जैसे ही नौप और दुनों हॉस्पिटल पहुशते हैं नौप नेशन का हाथ पकड़ा हुआ होता है जिसे देखकर वालाई तो काफी जल भूंचाती है और इस पर पूरा बनाती है यह को यौंग को देने का यौंग को बेवोश करके साथ में उसके कुछ गलत करने वाला होता है लेकिन तभी अचानक से वालाई के अंदर की अच्छाई जाग चाती है और वो यौंग का सारी फोड कर वहां से शियन को लेकर बचायकर भाग जाती है जैसी शियन को होच आता है तो वह समझाती है कि वालाई नहीं उसकी एक क्लिप दिखाती है जिसमें वह नौप के उसी पार्टनर को मार रहा था जिसने की सूसाइट किया था और यह देखकर नौप फिर उस पर हमला करने की सोचता है लेकिन तब वलाई उसके कंदे पर पैंसली घुसा देती है और आखिर उसका पहला पेशा नर्स चुथा यह बात वह बहुत ही अच्छे से जानते थी कहां कि सको मारने पर जोट लग सकती है जिसके बाद वो तो यॉंग को ही हॉस्पिटल में एडमिट करवा देती हैं साथी उसे ही विधम की देती है कि अब मुझे और मेरे बेहन से दूर रहना यॉंग के ठीक होने के बाद नौप उसे वान करके चला जाता है कि मेरे पास तुमारे खेला बहु यहां जोट बोलती है और यह बच्चा किसी और कर नौप का उसकी बातों पर यागिन कर लेती है फिर से वालाइं एक जूटी रिपोर्ट नौप को दिखाकर कहती है कि तुम मुझसे शादी करके इस बच्चे का ध्यान रखो यह सुन कर नौप पूछता है जिसकी बाद अ हाट करके ना चाहती हुए भी उससे हां बोलना पड़ता है यह सब को सुनकर नौप काफी ज़्यादा अपसेट होकर वलाई की कियर करने लगता है नेक्स सीन में बैन के साथ में बैट कर रोने लग जाती है क्योंकि वह भी नौप से बहुत ज़्यादा प्यार चुकरती थी बैट फिर उसको संभालता है और यह देखकर नौप तो उसे गलत ही समझ लेता है तीरे तीरे दिन बीटते जाते हैं और उसके बाद नौप वलाई को अपने प्यार में फसाकर अपने सारे प्रॉपर्टी वापस ले लेता है जिसके बाद बात शियन के सामने की वलाई को शादी के लिए प्रपोस करता है यह दोसे दिरफ यौंग वान को मारके उसके फोल से सारे सब्वूत को चेक कर लेता है जिसका साथ मतलब यह कि वह प्रेगनेट होने का नाटक कर रही है यह शादी वाले दिन जाकर वाला इससे पूछता है कि यह वच्चा मेरा है ना और सच मेरा है तो यह तो बहुत अच्छी वात है कि तुम्हारे और नौप के बीच में उस दिन को चुहाई नहीं था वन तो तुम्हें शादी करनी ही है तो कर लो वैसे भी मैं तो इस बच्चे को यूज़ करके नौप को पूरी तरह से बर्बाद करी दूंगा यह बोलकर व होते ही नौप सबके साने वालाई के साथ में कौल देता है जिसे वालाई की बहुत ज्यादा बेज़ती हो जाती है शियन नौप से पोश्चती है कि अब तो तुम बहुत खुश होगे क्योंकि तुमने मेरी बहन को बर्बाद चुकर दिया और सब कुछ चीन लिया नौप दूसरी तरफ वालाई मां के पाँ जाकर क्राइम एकसेप्ट करने को कुलती है लेकिन तो उसकी मां फटाक से खड़े होते हुए वालाई को मार के जलाने लगती है और वालाई से कहती है कि जैसे वह डॉक्टर मारा था न अब तू भी वैसे ही मेरेगी चाहपर गाइस फ् प्रॉपरटियन की वाइफ की हो जाए मॉम फिर वालाई को जलाने की कोशच करती है लेकिन खुदी जलकर मर जाती है जिसकी बात वालाई तो बच आती है जब उसकी मां के बारे में सब कुछ पता लगता है तो वालाई के पास आता है और पुलिस ने उसे अरस्ट करने को वालाई बेव शक्र में पर गिर जाती है की फिर नॉप को बुलाता है और उसे वह क्लिप दिखाता है जब लाई ने मां को कण्फेस करने के लिए कहा था लगतिक लिए का कैमरा ओन रह गया था जिसमें उसकी मां की कही सारी बते रिकॉर्ड हो गई थी और नॉप तो उसे वालाई की किर की रिस्पॉंसिबिल्टी देकर चली जाती है जिसकी बाद माँ बहुत यह जैसे वालाई की केर कर रहा होता है और वहीं शियन कहां गई है यह जानती थी शिए उसे बताते हैं कि वह प्रेगनेंट नॉप के पास लेकर आता है और उसे बहुत जाता है नॉप फिर उसे पीछे से हग करके उसे सारी बात लिए माफिय मांगता है और यह प्रामिस करता है कि उसका हमेरी शक्राइल रखेगा उसे माफिया था नेक्स्ट वालाई भी ठीक होकर उसे माफिय मांगती है जिसके बाद अब हॉस्पिटल का सीयों नॉप को बना दिया चाता है और पूरा हास्पिटल यानी हैंडल कर रही होती है और डॉक्टर प्रकॉप की फोटो से बोलती है कि वह उसे सबसे अच्छा हास्पिटल बनाएगी वहीं दूसी तरफ वलाई ने भी यौंग के आलत पूरी लाग के लिए खराब कर दी थी नॉप उसे पताता है क सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ताकि ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो आपसे नेक्स्ट टाइम मिसना हो चाहे